नमस्कार दोस्तों, target with p s parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके के ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहें और वीडियो को पूरा देखने की कोशिश करें। आगे बढ़ने से पहले एक और सूचना कि अगर आप लोग उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी UPTET की तैयारी करें तो चक्षु प्रकाशन की संपूर्ण गाइड जिसे आप लोग ले, ले सकते हैं। इस पुस्तक में 300 से ज्यादा चैप्टर वाइज क्वेश्चन दिए हुए हैं और उनकी व्याख्या दी हुई है। UPTET का जो नया वाला सिलेबस है उस हिसाब से पुस्तक तैयार की गई है और इसी पुस्तक में दो साल पेपर भी दिए हुए हैं। सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको ये पुस्तक देखने को मिल जाएगी और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग चैप्टर वाइज इस पुस्तक में पूरा का पूरा जो है स्टडी मटेरियल दिया हुआ है और चार्ट के माध्यम से ये बताया गया है कि किस साल किस लेसन से कितने ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए, जैसे बाल विकास से कितने पूछे गए, लर्निंग से कितने पूछे गए, किस साल किससे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। वहीं पर अलग अलग सब्जेक्ट की भी पुस्तकें आती हैं। UPTET जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, UPTET Bal Vikas एवं शिक्षण विधियां, UPTET English, UPTET Hindi, गणित, पर्यावरण अध्ययन, तो कोई भी पुस्तक आप लोग ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। आज की सबसे पहली सूचना है TGT PGT परिणाम। टीजीटी से पहले आएगा पीजीटी का परिणाम। चूंकि दोनों भर्तियों को 31 अक्टूबर के पहले पहले पूरा करना है, सुप्रीम कोर्ट में ऐसा हलफनामा दिया, सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश भी दिए हैं और इनको कोई दूसरा मौका भी नहीं दिया है। हालांकि चयन बोर्ड ने मौका मांगा था कि हमको 7-8 महीने का मौका दिया जाए और हम भर्ती प्रक्रिया को आगे बढ़ाने, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनको कोई मौका नहीं दिया। क्योंकि जो पीजीटी की परीक्षा है उसमें इंटरव्यू होना है और टीजीटी की परीक्षा में इंटरव्यू नहीं होना है, सीधे सीधे परिणाम जारी कर देना है। उसी के बारे में आज के समाचार पत्रों के माध्यम से यह जानकारी दी गई है। एक बार फिर से बता दूं कि वीडियो को आप लोग इसकी बिल्कुल ना किया करें, बहुत सारी जो महत्वपूर्ण सूचनाएं वो आप लोगों से छूट जाती हैं। लिखा है टीजीटी से पहले आएगा पीजीटी परीक्षा का रिजल्ट। टीजीटी की परीक्षा भले ही पीजीटी से 10 दिन पहले हुई थी, लेकिन परिणाम पीजीटी के बाद आएगा। ऐसा इसलिए कि पीजीटी में साक्षात्कार होने का भर्ती प्रक्रिया पूरा करने में समय लगेगा और भर्ती प्रक्रिया सुप्रीम कोर्ट के आदेश के मुताबिक अक्टूबर तक पूरा करना है। इसके विपरीत टीजीटी परीक्षा का परिणाम घोषित करने के बाद चयनित अभ्यर्थियों को कॉलेज आवंटित किया जाएगा। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने बारह हजार छह सौ तीन पदों के लिए टीजीटी की परीक्षा प्रदेश के सभी जिलों एवं 7-8 अगस्त को कराई गई थी। इसमें साक्षात्कार नहीं होना है और इसी तरीके से पीजीटी की परीक्षा भी प्रदेश के सभी जिलों में आयोजित की गई थी। दो हज़ार पाँच सौ पंचानवे पदों के लिए यह परीक्षा 17 और 18 अगस्त को हुई थी। इसमें साक्षात्कार होना है। एक पद के सापेक्ष 3 अभ्यर्थियों को का चयन लिखित परीक्षा में करने की तैयारी चयन बोर्ड कर रहा है। तो साक्षात्कार की तैयारी भी चयन बोर्ड करवा रहा है। और इसके बाद में जो अगली सूचना है वो UPTET को लेकर के है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आज के बहुत सारे समाचार पत्रों में UPTET के बारे में जानकारी दी गई है, लेकिन एग्जैक्ट तारीख अभी भी घोषित नहीं की गई है, चूंकि अभी प्रस्ताव बना करके भेजना है। यहाँ पर लिखा है अक्टूबर और नवंबर में UPTET की तैयारी। मैंने कल की वीडियो में आप लोगों से यही बात बताई थी कि अक्टूबर और नवंबर के महीने में UPTET होगी।
और लिखा है, प्राथमिक स्कूलों में सहायक अध्यापक भर्ती की तैयारी में जुटे प्रतियोगियों के लिए अहम खबर है। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी यूपीटीईटी की तारीख में एक बार फिर से बदलाव होगा। यह अहम इम्तिहान अब अक्टूबर नवंबर में कराए जाने की तैयारी है। परीक्षा संस्था ने 19 दिसंबर की तारीख प्रस्तावित की थी, लेकिन विभागीय मंत्री ने सहमति न देकर के तारीखों को रिवाइज करने का निर्देश दिया ताकि उसके बाद शिक्षक भर्ती कराने की गुंजाइश बनी रहे। तो यहाँ पर शिक्षक भर्ती की भी बात की, की गई है कि अगर शासन चाहता है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती हो तो उसके लिए समय बचा रहे, इसलिए यह कहा गया है कि जो यूपीटीईटी है वो जल्दी हो। देखते हैं समाचार पत्रों के माध्यम से और मुख्यमंत्री और जो शिक्षा मंत्री उनके आ, उनके द्वारा कई बार ऐसा कहा गया है समय समय में कि हम जितने भी रिक्त पद हैं एक एक पद को भर डालेंगे, प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बावन हज़ार पदों पर आएगी। बहुत सारी बात कही गई है, लेकिन ये देखने वाली बात होगी कि आखिरकार इसके लिए क्या तैयारियां चल रही हैं। वहीं पर नीचे लिखा है कि ये जो परीक्षा है पंद्रह दिसंबर के पहले पहले करवाई जा सकती है। बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक व उच्च प्राथमिक यानी एक से आठ तक के शिक्षक बनने के लिए टीटी उत्तीर्ण करना अनिवार्य है, चाहे वो बहुत सारी बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं। यहाँ पर लिखा है कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव उत्तर प्रदेश ने जुलाई में संशोधित समय सारणी भेजी थी और इसमें 19 दिसंबर को परीक्षा प्रस्तावित थी। 7 अगस्त को समीक्षा बैठक में बेसिक शिक्षा मंत्री डॉक्टर सतीश द्विवेदी ने इस पर असहमति जताई और पूछा कि पिछले वर्ष भी कोरोना की वजह से परीक्षा नहीं हो सकी है और इस बार इतना विलंब क्यों, परीक्षा और पहले करवाई जाए। तो ये परीक्षा जो है वो दिसंबर से पहले ही करवाने की बात कही गई है। वहीं पर प्राथमिक शिक्षक भर्ती की मांग तेज हो गई है। लिखा शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करने की मांग, प्राथमिक विद्यालयों में नई शिक्षक भर्ती जारी किए जाने की मांग को लेकर के बीटीसी, डीएलएड और बीएड प्रशिक्षुओं ने गुरुवार को बैठक की। विनोद पटेल के नेतृत्व में हुई बैठक में प्रशिक्षुओं ने रणनीति तैयार की और प्रशिक्षुओं ने कहा कि दो साल बेसिक विभाग में कोई भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ। बैठक में रजत सिंह, रमाकांत, जितेंद्र सिंह, तेज प्रताप, रोहित दिनकर, सुनील यादव आदि मौजूद रहे। तो इसकी भी तैयारी हो रही है। प्रयागराज में एक बहुत बड़ा धरना प्रदर्शन की और अब लखनऊ की जगह प्रयागराज को केंद्र बनाया जा रहा है और इसके बारे में जो भी आगे की डिटेल होगी मैं आपको बताऊंगा। शिक्षक भर्ती को लेकर के कुछ अन्य सूचनाएं भी हैं। जैसे मैंने कल देर रात जो वीडियो बना था उसमें आप लोगों को बताया था कि बाईस हजार सीटों को जोड़ने वाले जो विद्यार्थी हैं उन्होंने कल जोरदार धरना प्रदर्शन किया था विधानसभा में, मुख्यमंत्री आवास में और उसके बाद में मंत्री के आवास में, शिक्षा मंत्री के आवास में। देखिए यहाँ पर लिखा वही बात कि बेसिक शिक्षा विभाग में सहायक शिक्षक के रिक्त पदों पर भर्ती की मांग को लेकर के बृहस्पतिवार को अभ्यर्थियों का पूरे दिन हंगामा चलता रहा। भर्ती प्रक्रिया में बाईस हजार सीटों को जोड़ने की मांग को लेकर के शाम को अचानक अभ्यर्थियों ने डालीबाग स्थित बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री के आवास का घेराव कर दिया। अभ्यर्थी इससे पहले सीढ़ी के जरिए मंत्री के फ्लैट तक पहुंचते मौके पर पुलिस आ गई और उनको रोक दिया। इससे नाराज अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन शुरू कर दिया। बाद में पुलिस ने इन सभी को वाहनों के जरिए इको गार्डन ले जाकर के छोड़ दिया और इससे पहले दोपहर में अभ्यर्थी सीएम आवास का घेराव करने पहुंचे थे, लेकिन पुलिस ने रास्ते से ही खदेड़ दिया। अभ्यर्थी सुबह से पहले बेसिक कैबिनेट मंत्री ब्रजेश पाठक के आवास पर पहुंचे और अपनी मांग रखी। मंत्री ने सभी बातों को शासन के समक्ष रखने का आश्वासन दिया है। वहीं पर जो है कल इन विद्यार्थियों का जो प्रदर्शन है वो देर शाम तक चलता रहा। अगली सूचना है यूपी ट्रिपल एस पीईटी को लेकर के लिखा, Hindi भाषा की शुद्धता नष्ट करने का लगाया आरोप। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा बीते दिनों आयोजित प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के प्रश्न पत्र में अशुद्धियां होने पर भाषा विज्ञानी और समीक्षक आचार्य डॉक्टर पृथ्वीनाथ पांडे ने चिंता व्यक्त की है। आजकल जो Hindi समीक्षक हैं डॉक्टर पृथ्वीनाथ पांडे, चाहे वो लोक सेवा आयोग हो, चाहे वो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड हो, चाहे वो यूपी ट्रिपल एस सी हो, Hindi में अगर अशुद्धियाँ होती हैं तो उनको वो घेर लेते हैं। और यह वास्तविकता भी है कि जितने भी आजकल <clears throat> प्रश्न पत्र बनते हैं उसमें बहुत सारी अशुद्धियाँ होती हैं, बहुत सारी लापरवाही बरती जाती है, चाहे वो उत्तर कुंजी को लेकर के हो, चाहे वो शुद्ध Hindi लिखने को लेकर के हो। इसीलिए इन्होंने कहा है कि इसके पहले भी इन्होंने ये बात कही थी कि जो पीजीटी का जो पेपर था, टीजीटी का जो पेपर था, उसमें Hindi विषय में 90% प्रश्नों पर इन्होंने आपत्ति दर्ज करवाई थी। विद्यार्थियों के लिए कोई भी जो परीक्षा होती है वो सबसे महत्वपूर्ण होती है, चाहे कोई भी परीक्षा हो, लेकिन उन परीक्षाओं में इस तरीके की गड़बड़ी होना ये एक सोचने वाली बात होती है। यहाँ पर लिखा है कि पृथ्वीनाथ पांडे ने चिंता व्यक्त की है और कहा है कि आयोग Hindi भाषा की शुद्धता को नष्ट कर रहा है। 24 अगस्त को आयोजित उक्त परीक्षा के अधिकतर प्रश्नों और उत्तर विकल्प में भाषा और तथ्यों की अशुद्धियां हैं। उन्होंने बताया कि प्रश्न संख्या 1, 2, 15, 18, 22, 23, 24, 25, 36, 46, 47, 48, 49, 50, 56, 50, 60, 74, 81, 82, 83, 86, 89 में तमाम अशुद्धियां। तो इतने सारे प्रश्नों पर इन्होंने आपत्ति जताई है। तो और यानी कि जिस तरीके की भाषा बोली जाती है मिली जुली Hindi English, और उसी तरीके की जो भाषा लोकल भाषा का जो प्रयोग है वो आयोग करते हैं। शुद्ध Hindi में अगर प्रश्न पत्र Hindi में लिखा है तो उसको शुद्ध Hindi में ही लिखा होना चाहिए। इन्होंने बताया कि वाक्य के अंतर्गत योजक, ये यहाँ पर देखिए योजक, अर्ध विराम चिन्ह, अर्ध विराम चिन्ह, उप विराम चिन्ह, पूर्ण विराम चिन्ह, विवरण चिन्ह, इन चिन्हों में बहुत सारी जो है वो गड़बड़ियां की गई हैं। लिखा है कि इतना ही नहीं, साइंटिस्ट का Hindi अर्थ कहीं वैज्ञानिक दिख रहा है तो कहीं विज्ञानी दिख रहा है। Hindi में संक्षेप सूचक में प्रश्नवाचक वाक्य, जबकि इसके स्थान पर अंग्रेजी पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग किया गया है। जहां पर निम्न लिखा है वहां पर निम्नलिखित होगा। तो बहुत सारी चीजों में इन्होंने आपत्ति दर्ज करवाई है। वहीं यूपी ट्रिपल एस सी के बारे में एक बात और बता दूं कि बहुत ज़्यादा एडिटिंग करके जो है विद्यार्थी वायरल कर रहे हैं कि इस टीवी चैनल ने कहा है कि पीईटी स्थगित हो जाएगी, मुख्यमंत्री ने दिए दिए निर्देश, धांधली के मिले सबूत, इस तरीके की टेलीविज़न के बनाए हुए फेक जो है <clears throat> स्क्रीनशॉट वायरल किए जा रहे हैं। यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी के बारे में ऐसी कोई भी जो है न्यूज़ नहीं है, अथेंटिक न्यूज़ नहीं है जिसमें अधिकारियों ने ये कहा हो कि ये पेपर निरस्त होगी या रद्द होगी या इस तरीके की जो बिल्कुल भ्रामक हैं, इन पे आप बिल्कुल मत पढ़िए। ज़्यादा अगर कुछ ऐसा लगता है तो आप सीधे उस चैनल के लिंक खोलिए और उस चैनल पर देख लीजिए जा करके। ऐसा कोई वीडियोस होगा तो उसके यूट्यूब हर चैनल का लगभग लगभग हर चैनल का यूट्यूब चैनल भी है, तो वहाँ पर जा करके भी आप लोग चेक कर सकते हैं। ये पूरी तरीके से फर्जी स्क्रीनशॉट वायरल हो रहे हैं। यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी की जो उत्तर कुंजी है वो अब अगले सप्ताह आएगी, इस सप्ताह आने की कोई उम्मीद नहीं है, उसमें भी काफ़ी कुछ चीज़ें होनी है और आप लोग मुख्य परीक्षा की अपनी तैयारी करें। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो है तीस हजार होमगार्ड भर्ती का जो विज्ञापन है वो जल्द आ सकता है। एक बात और बता दूंगा, अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक ना किया हो तो लाइक अवश्य कर दें और जो छात्र वीडियो को शेयर कर सकते हो शेयर कर दिया करें। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा होमगार्ड विभाग में तीस हजार महिलाओं की भर्ती की तैयारी है। लंबे समय से खाली पड़े हैं होमगार्ड विभाग में हजारों पद। होमगार्ड विभाग में तीस हजार महिला कर्मियों की भर्ती करने की तैयारी है। होमगार्ड विभाग ने इसका प्रस्ताव तैयार कर लिया है। मुख्यमंत्री कार्यालय जल्द ही इस पर निर्णय लेगा। जानकारी के अनुसार होमगार्ड विभाग में पिछले काफी समय से बड़े पैमाने पर पद खाली हैं और इन पदों को महिलाओं से भरने का प्रस्ताव तैयार किया गया है। हालांकि इसमें बड़ी संख्या में बड़ी संख्या पुरुषों की भी है, लेकिन महिलाओं की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए सरकार के मिशन शक्ति अभियान के मद्देनजर इन पदों को महिलाओं से भरने पर विचार किया जा रहा है, सूत्रों का कहना है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि मुख्यमंत्री के सामने प्रस्तुतिकरण भी हो चुका है और बहुत जल्द इसकी जो भर्ती प्रक्रिया वो आगे बढ़ जाएगी और तीस हजार जो है महिलाओं की जो है भर्ती होगी। संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा का परिणाम आज जारी हो जाएगा। लिखा लखनऊ विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा का परिणाम शुक्रवार 27 अगस्त को शाम जारी होगा और लखनऊ विश्वविद्यालय की जो वेबसाइट उस पर है, जो वेबसाइट है उस पर अपलोड कर दिया जाएगा। वहीं पर उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज में बीएड दाखिले के लिए 28 अगस्त को यानी कल प्रवेश परीक्षा होनी है और इस परीक्षा में 1450 अभ्यर्थी शामिल होंगे। वहीं पर मैंने तीन चार दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों से बताया था कि केंद्र सरकार बहुत जल्दी निर्णय लेगी। बैकलॉग के जितने भी पद हैं एससी, एसटी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के उन पदों पर भर्ती होगी। साढ़े आठ लाख से ज़्यादा पद केंद्र जो केंद्रीय विभाग हैं उन पर रिक्त रिक्त हैं और इन पदों पर भर्ती होगी। इस इनके लिए पूरी जो तैयारी है वो कर ली गई है। और देखिए इसके बारे में कुछ दिन पहले बहुत सारे समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी दी गई थी और इसके बारे में मैंने एक पूरा का पूरा जो है डिटेल्ड वीडियो बनाया था। देखिए लिखा हुआ है मौजूदा समय में केंद्र सरकार से जुड़े विभागों में खाली आठ लाख बहत्तर हजार पद। केवल केंद्र सरकार ही नहीं, जो अलग अलग राज्य हैं वो भी बैकलॉग के जो पद हैं उन पर ध्यान नहीं देते हैं, बैकलॉग के पदों को दबा करके रख देते हैं, ध्यान ही नहीं देते हैं।
और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ एस सी, एस टी और ओबीसी के आरक्षित बैकलॉग पदों को लेकर के केंद्र सरकार जल्द ही कोई बड़ा फैसला ले सकती है। फिलहाल जो संकेत मिल रहे हैं उनमें खाली पदों को भरने की एक समय सीमा निर्धारित की जा सकती है। सभी राज्यों के लिए भी एक कानून बनाने की बात हुई थी कि एक निश्चित समय के अंदर अब जितने भी बैकलॉग के जो पद रिक्त होते हैं, जैसे कोई समान भर्ती आती है और उसमें एस सी, एस टी या ओबीसी के जो उपयुक्त विद्यार्थी नहीं मिलते हैं तो वो जो पद है वो रिक्त हो जाते हैं, वो बैकलॉग में चले जाते हैं। लेकिन उसके लिए अब ये नियम बना दिया जाएगा कि ये ये जो पद है वो छः महीने के अंदर या एक साल के अंदर एक अलग से भर्ती ला करके उनको भरना होगा, उसके बाद में फिर दूसरी भर्ती होगी। तो उसके बारे में ये जानकारी है। और इसके बारे में लिखा हुआ है कि अब सरकार ने काम करना भी शुरू कर दिया। चूंकि अभी हाल ही में जब लोकसभा में एक संविधान संशोधन किया जा रहा था संसद में, और जितने भी राज्य हैं उनको ये अधिकार दे दिया गया एक सौ पांचवें संविधान संशोधन के द्वारा कि वो किसी भी जाति को ओबीसी में जोड़ सकते हैं या हटा सकते हैं। पहले उसके लिए केंद्र से या संसद से परमिशन लेनी होती थी, अब वो परमिशन नहीं रहेगी। उस दौरान जो विपक्षी की पार्टियां थीं उन्होंने ये बात उठाई थी कि अगर आप लोग इतना ही ज़्यादा हितैषी हैं एस सी, एस टी और ओबीसी के, तो जो लाखों पद पहले से रिक्त हैं विश्वविद्यालयों में या अन्य विभागों में, पहले उनको भरने में दिलचस्पी क्यों नहीं दिखाई गई है। तो सरकार बैकफुट में आई और सरकार ने इसके लिए आदेश दे दिए हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, मैं दिखाता हूँ जो जो सचिव है उनका ये लेटर है, अमित खरे आईएएस सेक्रेटरी सचिव, और ये बिल्कुल 24 अगस्त का ये लेटर है, ये देखिए मेरे पास। और यहाँ पर इन्होंने कहा है कि I am writing in connection with the faculty position that are lying vacant specially in the schedule caste, schedule tribe, other backward classes and EWS category in Central Higher Education Institute functioning under the administrative control of the ministry education. और यहाँ पर इन्होंने ये बात बताई है कि ये जो भर्ती है वो जल्द से जल्द भरी जानी चाहिए। जितने भी उच्च शिक्षण संस्थान हैं वहाँ पर जो अध्यापकों की जो भर्तियां हैं, चाहे वो प्रोफेसर हो, असिस्टेंट प्रोफेसर हो, लेक्चरर हो, कोई भी अगर पद खाली है, सभी पदों को जल्द से जल्द भरा जाए। और समय सीमा भी निर्धारित कर दी गई है। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, साफ साफ लिखा है 5 सितंबर से लेकर के यहाँ पर 4 सितंबर 2020 के बीच में ये जितने भी बैकलॉग के पद हैं वो सब भर जाने चाहिए। इसके बारे में आज के समाचार पत्रों में भी जानकारी दे दी गई है। तो वीडियो को लाइक कर दिया करें आप। ये देखिए लिखा है उच्च शिक्षण संस्थानों में आरक्षित पद एक साल में भरने का केंद्र का निर्देश। केंद्र सरकार ने उच्च शिक्षण संस्थानों में खाली पड़े ओबीसी, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस के आरक्षित पदों को एक साल के भीतर भरने का निर्देश दिया है। उच्च शिक्षा सचिव अमित खरे ने कहा था कि आई I T I I M समेत 106 शिक्षण संस्थानों में 4 सितंबर 2000 जो बात जो लेटर मैंने दिखाया दिखाया आप लोगों को, उसी लेटर की बातें इस समाचार पत्र में दी गई हैं। अंतिम सूचना उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की है। ओवर एज अभ्यर्थियों के लिए अंतिम मौका, एपीएस भर्ती शॉर्ट हैंड का अभ्यास छूट चुका है और फिर से करनी होगी पूरी परीक्षा की तैयारी। अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने बेहद चाले चालाकी से एपीएस के जो भर्ती का विज्ञापन है वो रद्द कर दिया। चूंकि जो छात्र इसकी सीबीआई जांच की मांग कर रहे थे और इस भर्ती में भारी अनियमितता की गई थी।
इसमें जो है विद्यार्थियों को टाइपिंग में शॉर्ट हैंड में छूट देने की बात नहीं कही गई थी, लेकिन अपने चहेतों को भरने के लिए ऐसा आरोप विद्यार्थियों ने लगाया है कि लोक सेवा आयोग ने छूट दे दी थी शॉर्ट हैंड में त्रुटि के लिए। इसमें जो लोक सेवा आयोग है वो घिर रहा था और इसने अचानक से भर्ती को निरस्त कर दिया। हालांकि विद्यार्थी इसके लिए अभी भी सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं कि भले ही लोक सेवा आयोग ने चालाकी से इस भर्ती को पहले ही निरस्त कर दिया ताकि जांच ना हो, कोई पकड़ा ना जाए, किसी के खिलाफ एफआईआर ना हो, तो पहले से ही हम लोग जो है उसको रद्द कर देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, इसके बारे में भी समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी दी गई है कि एपीएस 2013 की सीबीआई जांच पर अड़े हुए अभ्यर्थी अनियमितता एवं नियम विरुद्ध छूट देने पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अपर निजी सचिव, तो ये बात तो सही है, जांच तो होनी चाहिए ना। 2013 की भर्ती को आप 2021 में रद्द कर दे रहे हैं, किसका नुकसान हो रहा है, किस तरीके से आपने NOTIFICATION बनाया, किस तरीके से आपने भर्ती प्रक्रिया को आगे बढ़ाया, किस अधिकार के तहत आपने इन विद्यार्थियों को टाइपिंग में छूट दे दिया, शॉर्ट हैंड में छूट दे दिया, इसकी जांच तो होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने एक नोटिस जारी किया और लिख दिया कि ये भर्ती निरस्त, तो क्यों निरस्त की गई है? वहीं पर विद्यार्थियों का कहना है कि अगर इस भर्ती की जांच कराई जाए तेरह वाले की, तो एपीएस 2010 से बड़ी भर्ती का घोटाला जो है वो सामने आएगा। और वहीं पर जो 2013 की भर्ती में विद्यार्थियों ने जिन जो मेधावी विद्यार्थी थे, जो अपने दम पर जो शॉर्ट हैंड जिन्होंने क्लियर किया था या उन्होंने अच्छा किया था, अब इतने सालों बाद उनका अभ्यास छूट चुका जो पुराने अभ्यर्थी हैं, अब वो कैसे उसको क्लियर कर पाएंगे, इसके बारे में भी यहाँ पर लिखा हुआ है कि चूंकि भर्ती निरस्त कर दी गई है, विद्यार्थियों को अब फिर से पढ़ना पड़ेगा, फिर से किताबें उठानी पड़ेंगी। जिन विद्यार्थियों ने लिखित परीक्षा की तैयारी की होगी और पुराने विद्यार्थियों 2013 के, वो अन्य भर्तियों से बहुत सारे विद्यार्थी बाहर भी हो गए होंगे, ओवर एज भी हो गए होंगे, वो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते ही नहीं होंगे। अब अचानक से वो विद्यार्थियों को फिर से किताब उठानी पड़ेगी, फिर से लिखित परीक्षा की तैयारी करनी पड़ेगी, फिर से शॉर्ट हैंड की तैयारी करनी पड़ेगी, फिर से टाइपिंग की तैयारी करनी पड़ेगी। तो इसके बारे में भी यहाँ पर लिखा हुआ है। वही sssc सीजीएल भर्ती में लिखा है, नहीं दिखा उत्साह, विद्यार्थी लगातार एब्सेंट, केवल सैंतीस दशमलव चौहत्तर फीसदी विद्यार्थी उपस्थित रहे। असिस्टेंट प्रोफेसर की एक हज़ार आठ सौ अंठानवे पदों की भर्ती पर असमंजस है। अलग अलग विभागों में खाली पदों को भरने के लिए पिछले कुछ महीनों से कवायद चल रही है। शिक्षा व चिकित्सा विभाग के खाली पद प्राथमिकता के आधार पर भरे जा रहे हैं। इसकी मद्देनजर प्राथमिक माध्यमिक विद्यालयों और राजकीय डिग्री कॉलेजों में शिक्षकों की काफी भर्तियां की गई हैं। असल में मामला यह है कि जो असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती का जो विज्ञापन आया था, मौजूदा समय बताया जा रहा है कि छियालीस सौ पद रिक्त हैं और इसमें सितंबर 2020 में उनतालीस सौ पदों का अधियाचन भेजा गया था, लेकिन जो विज्ञापन निकला है वो 2002 पदों का निकला विज्ञापन और एक पद पुराना था। और इसलिए ये कहा जा रहा है कि जो एक हज़ार अठारह सौ अंठानवे जो पद हैं इनका क्या होगा, इनको जोड़ा जाएगा या नहीं जोड़ा जाएगा, यही जो मांग है इन विद्यार्थियों ने उठाई है। वहीं पर सोशल मीडिया में एक मांग और उठ रही है कि UP triple S C PET में भर्ती तो यूपी उत्तर प्रदेश की है, लेकिन इसमें एक भी जो प्रश्न है वो उत्तर प्रदेश स्पेशल से नहीं पूछा गया। आखिरकार ये क्यों? जब अन्य राज्यों में उस राज्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं तो उत्तर प्रदेश के जो भर्ती बोर्ड है, भर्ती संस्थाएं हैं, वो आखिरकार ऐसा क्यों नहीं कर करते हैं? और यही कारण है कि उत्तर प्रदेश की परीक्षाओं में भीड़ बहुत ज़्यादा होती है। दूसरे राज्यों के जो छात्र हैं वो बहुत ज़्यादा भाग ले भाग लेते हैं। और UP triple S C PET में भी जानकारी मिली है कि लाखों जो छात्र हैं वो दूर दूर के जो प्रदेश हैं वहाँ से आए हुए थे। आप लोगों के क्या विचार है इस बारे में कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।